So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ आपके लिए Aquarius साइन जिनका भी है zodiac sign. Okay, Aquarius means khumbh rashi. अगर आपके सन, मून, राइजिंग और नॉर्थ नोड में आती है तो कैसा रहेगा अब आगे आने वाला समय? ओके, अब आपके साथ क्या होने वाला है आने वाले समय, Very Soon की एनर्जीज क्या हैं आपके लिए? ओके, सो आई थिंक आज इस सीरीज का एंड हो गया है, ठीक है। आज ये लास्ट रीडिंग है Aquarius. आई थिंक मैं चेकआउट कर लूँगी फिर भी, बट हाँ फिर भी मैं मेरे को जो लग रहा है कि ये इस सीरीज का एंड है। तो Aquarius जिनकी भी सन, मून, राइजिंग और नॉर्थ नोड में ये राशि आती है khumbh rashi, तो आपके लिए देख लेते हैं Very Soon की एनर्जीज क्या हैं। और उससे पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो। और अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, और ऑल्सो अगर आपको आ, कोई भी टाइप का क्रिस्टल ब्रेसलेट, पेंडेंट, रिंग चाहिए, ठीक है, आप मुझे डीएम कर लेना। ओके, सो यस, कैसा रहेगा आपका आने वाला समय? Okay, so nine of swords card है। सो Aquarius khumbh rashi वालों, आगे आने वाला समय कैसा रहेगा आपके लिए? ओके, दो कार्ड्स हैं, ग्रेट, वाओ, अमेजिंग एनर्जीज। कैसा रहेगा अब आगे आने वाला समय आपका? So bottom of deck guys, यहाँ पे है आपके लिए द हाई प्रीस्टेस कार्ड और मिडिल एनर्जीज है यहाँ पे the ace of swords card. तो कैसा रहेगा अब आगे आने वाला समय आपके लिए? तो यहाँ पे तो बहुत अच्छा दिख रहा है, पर आप बहुत स्ट्रेस दिख रहे हो या फिर बहुत ज़्यादा ही ओवर थिंकिंग कर रहे हो किसी चीज़ को लेके। सो इतना ओवर थिंकिंग मत करो, यहाँ पे यही कहा जा रहा है सब कुछ अच्छा होगा। Okay, everything is well. Okay, so yes, यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है मुझे कि आप स्ट्रेस ले रहे हो, आपकी रातों की नींद उड़ी हुई, या फिर ऐसा हो सकता है आपकी शादी की बातें हो रही हैं, शादी आपकी मतलब यहाँ पे होते हुए दिख रहे हैं, तो उसकी वजह से रातों की नींद उड़ी हुई है, सो नहीं पा रहे हो बहुत अच्छे से, या वैसे ही कोई रीजंस की वजह से आप अपनी लाइफ में स्टेबिलिटी क्रिएट करना चाहते हो, करियर में स्टेबल होना चाहते हो, जिसकी वजह से आप रातों को सो नहीं पा रहे हो। सो वो यहाँ पे दिख रहा है मुझे कि यस, उस वजह से आपकी ये नींदें उड़ी हुई हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है इक्वल गिव एंड टेक करो, दान पुण्य करो, ओके, जिससे आपकी रातों की नींद आपको आ पाए, ओके, अच्छे से आप सो पाओ और यस अपनी लाइफ में इंजॉय कर पाओ। और यहाँ पे ना मुझे नाइन ऑफ पेंटिकल्स शो कर रहा है, कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में आप लोग बहुत फाइनेंशियली स्टेबल होते हुए दिख रहे हो आने वाले समय। Very Soon की एनर्जीज ये है कि स्टेबिलिटी आपकी लाइफ में आ रही है, मनी, अबंडेंस, पैसा जिसको हम कहते हैं वो यहाँ पे आते हुए दिख रहे हैं।
लव लाइफ में अगर स्ट्रगल्स आपको देखने को मिल रहे हैं, मतलब अच्छे से या तो बात नहीं हो पा रही थी या फिर बात हो रही है बट होता है ना कि आपके मन में ही आ, वो बेचैनी सी है कि कैसे सब आगे होगा, कैसे सब आगे होगा। तो आपको कहा जा रहा है बिल्कुल स्ट्रेस मत लो, यहाँ पे रिलेशनशिप में शादी दिख रही है। अगर आप सिंगल हो तो यस आप सिंगल हो, इस वजह से आप स्ट्रेस में हो कि मे-, मेरी शादी कब होगी, मैं कब तक अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाऊँगा या पाऊँगी, ओके। तो मैं कब शादी करके अपने घर जाऊँगी या घर मेरे घर कोई आएगी, ठीक है। तो यस ये सब चीज़ें आपके माइंड में चल रही हैं Aquarius khumbh rashi वालों आने वाले समय में। तो मैं तो यही कहूँगी कि भाई अगले चार महीनों में आपकी शादी का समय दिख रहा है, शादी फिक्स हो जाएगी, एंगेजमेंट हो सकती है, रिश्ता आ सकता है चार महीने में आपके लिए, और यस वो आपके लिए राइट पर्सन हो गए, ओके। आपको कहा जा रहा है अपनी इंट्यूशन का भी यूज़ करो, कहीं ना कहीं आपको अपनी इंट्यूशन का भी यूज़ करने के लिए बोला जा रहा है, ओके। आप, आप इंट्यूटिव हो, I know this, okay. अगर आप इंट्यूटिव नहीं हो तो ऑफकोर्स आपकी इंट्यूशन बहुत हाई होते हुए दिख रहे हैं आने वाले समय में। सो इसका यूज़ करो, ओके। ये ऐसे ही इंट्यूशन आपको नहीं दी गई है, या तो लोगों की हेल्प करने के लिए दी गई है या फिर गाइस आपको खुद की हेल्प करने के लिए दी गई है, ओके। यहाँ पे ना कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत अच्छी हो रही हैं आपकी, आप बहुत अच्छे से बातचीत करते हुए दिख रहे हो, ठीक है, सबसे। और अगर आप बातचीत नहीं, आपका थ्रोट चक्रा बंद था तो वो थ्रोट चक्रा आपका ओपन अप होता हुआ दिख रहा है, ओके। अच्छी एनर्जीज हैं, पॉजिटिविटी यहाँ पे दिख रही है मुझे आपके लिए। यहाँ पे बैलेंस दिख रहा है आपकी, you know yang energies में बैलेंस की एनर्जीज हैं यहाँ पे, ओके। ऑल्सो यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है कहीं ना कहीं आप अपने पैसे कहीं ना कहीं बांट रहे हो, सेवा कर रहे हो लोगों की, डोनेशंस जो मैंने बोला वो यहाँ पे एनर्जीज हैं आपके लिए। और यस ये पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में लेके आने में बहुत हेल्प करेंगी, ओके। सो पाइसेस साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, Taurus, Virgo, Capricorn also, Gemini, Libra, Aquarius और also Aries, Leo, Sagittarius is also important for you. मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ earth sign, air sign, fire sign और पाइसेस मीन्स वाटर साइन। तो चारों के चारों एलिमेंट्स यहाँ पे हैं, बट जो इंपॉर्टेंट Aquarius आपके लिए साइन आया है वो है Pisces sign, okay, means mean राशि, ओके। आप जस्टिस लवर हो गाइज, आप जस्टिस का साथ देते हुए दिख रहे हो आने वाले समय में, ठीक है। मतलब होता है ना आपको सच बोलना पसंद है और सच का साथ देना पसंद है, तो सच ही आपके सामने आता हुआ दिख रहा है यहाँ पे। सो, कैसा रहेगा और क्या आने वाला है Aquarius आपके लिए, okay okay, wow, the world card is here.
और गाइस जो कार्ड नीचे गिरा वो ये था, यिन और यांग। मैं सच्ची बताऊं ये जब गिरा ना साइड से ऐसे करके तो मुझे लगा वर्ड कार्ड है, और मैंने इतना ही मतलब बोला नहीं मैंने, तो मैंने सेकंड कार्ड निकाला और वर्ड कार्ड ही आ चुका था। ओ my God, तो मैंने सोचा ये अगर वर्ड कार्ड है तो वो मुझे क्या कार्ड दिखा था, तो ये था यिन और यांग एनर्जीज। ओके, आप देख लेना, चेकआउट करना, थोड़ी सी झलक है इसमें इसी कार्ड का और वो वैसा ही दिख रहा है। Okay, so bottom of deck यहाँ पे है स्ट्रेटजी कार्ड, ठीक है। स्ट्रेटजी मीन्स आपकी लाइफ में डेस्टिनी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है आने वाले समय में। आपकी किस्मत के दरवाजे खुलने वाले हैं Aquarius. ओके, आप लोग अपनी लाइफ में अपनी किस्मत को चेंज करने की भी ताकत रखोगे। आप अगर आपके पास है ऐसी पावर्स तो डेफिनेटली आप किस्मत को अपने चेंज कर रहे हो। अगर आपकी लाइफ में फॉर एग्जांपल आप बहुत हार्ड वर्क करोगे तब कुछ मिलेगा, या नेगेटिव चीज़ें हैं बहुत सारी, उनको आप ख़त्म कर दो और अच्छी अच्छी चीज़ें भर दो उसमें, ठीक है। तो यस, ये सब चीज़ें मुझे दिख रही हैं। आपके पास डेस्टिनी का कंट्रोल होगा अपने। और ऑल्सो आपकी यिन और यांग एनर्जीज मैंने यहाँ भी बोला है कि बैलेंस आउट होते हुए दिख रहे हैं आपको। 1111 बहुत ज़्यादा दिखने वाला है आने वाले समय में। Okay Aquarius, so yes also यहाँ पे ये भी दिख रहा है आप लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल भी कर सकते हो आने वाले समय में। जो भी फॉरेन जाने का ट्राई कर रहे हैं गाइस, प्लीज़ पहले तो बैलेंस कर लो अपनी एनर्जीज को, मतलब ज़्यादा उछलो मत, ठीक है। ज़्यादा ही लाइक होता है ना कि उछलना नहीं चाहिए, अपने चादर को देख के ही पैर पसारने चाहिए। पहले तो ये अपने माइंड में रखो। I don't know क्यों मैंने ये बोला, थोड़ा सा रूड लगेगा बट येस शायद किसी को सुनने की ये ज़रूरत थी लाइन। और यस थोड़ा सा आपको कहा जा रहा है थोड़ा सा रिलैक्स रहो, अपने राइट टाइम पे सभी चीज़ें होती जाएंगी। और फॉर एग्जांपल आपको फ़ॉरेन जाना है, आपको उसके लिए शॉपिंग करनी है, आपको चाहिए 1 लाख की शॉपिंग, है ना, मेरे को तो चाहिए कि भाई इतना ही का कपड़ा हो, ब्रांडेड हो, सब कुछ, तब भी जाऊंगी या जाऊंगा बाहर। बट आपके पेरेंट्स इतना अफोर्ड नहीं कर सकते, वो सिर्फ और सिर्फ 30-40 के अराउंड अफोर्ड कर सकते हैं। तो गाइस वही आपको इसीलिए शायद ये लाइन मैंने बोली है कि शायद आपको जिद कर सकते हो, मुझे ये चाहिए, जाने से पहले ये चाहिए, थोड़ा सा आपको कहा जा रहा है, या खुद ही आप अर्न कर रहे हो अपने पैसे से ही चाहे सही, बट ऑफ, अ, मतलब अफोर्ड जितना करो उतना ही करो, ठीक है। सो 21 number, 21 number, 29 number, 22 number, 2222 number आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। Okay Aquarius, 11 number, 3 number, also 4 number is also important for you. Guidance क्या है Aquarius आपके लिए, उससे पहले आप रीडिंग को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ऑल्सो अगर आपको गाइस, एंड ऑल्सो गाइस जिन्होंने भी पर्सनल रीडिंग ली है, thank you thank you thank you so much everyone. And I hope आपके साथ जो भी रीडिंग मैंने आपको दी है वो मैच की हो, और अगर आपको नहीं मिली है तो वेट कर लो, एक दो दिन में आपको मिल जाएगी। ओके सो यस, Clear your vibes. यहाँ पे आर्केंजल मेटाट्रॉन है। Thank you Metatron for clearing my energy field. So thanks की आर्केंजल मेटाट्रॉन को कि वो आपकी हेल्प कर रहे हैं क्लियर करने में आपकी एनर्जी फील्ड्स को। कि बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे स्पिरिचुअल गिफ्ट्स हैं। आर्केंजल रजियाल है। Thank you Raziel for helping me channel my gifts and talents. Okay, so thanks की आर्केंजल रजियाल को कि वो आपकी हेल्प कर रहे हैं चैनल करने में आपके गिफ्ट्स और टैलेंट्स को। ओके, सो यस, ये एनर्जीज आई हैं आपके लिए एंड I hope आपके साथ ये रीडिंग मैच हुई हो। बहुत अच्छी लगी मुझे आपकी रीडिंग। और शादी, जो शादी के बारे में सोच रहे हैं ना, कमिटमेंट के बारे में सोचे जो भी लोग, यहाँ पे उनके रिलेशनशिप्स में कमिटमेंट, शादी सब कुछ होता हुआ दिख रहा है मुझे। Okay, so guys thank you so much. Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, take care and bye guys.